जगनाद्दा को हम लोग शच्ची स्रधानजली देंगे उनको जितने वोटों से वोटों से जीतते रहे उससे जादा वोटों से जिता कर दुम्री चुनाओ को लेकर के यह बैठक थी और महागडबंदन के साथ यह की बैठक हुई कि मुख्यमंत्री जी ने कॉंग्रिस के विधायक दलके निता ने आरजेडी लेफ्ट की जो पार्टी से उनके लोगों ने उनके लोगों ने इस बैठक में शिर्कत की और पिछले बार से जादा वोटों से यह चुनाओ जीत करके हम लोग जगनाद्दा को श्रधांजली दे पर आप कहांगे पर अनुदक है जगनाद्दा ने अपने चेतर में 18 साल में जनता से जुड करके बहुत सारे काम किये हैं वहां जो विकास के जो भी काम हुए है उनका किया हुआ है वो उनके पुराने किये गए कामों के अलावा जो सरकार की जन जनता के अनुरूप जो का किये गए एतिहासे काम ऐसे किये गए मैं भी लिस्ट पढ़ाने लगों तो आपका समय बहुत लग जाएगा लेकिन इन तमाम बातों को ले करके हम लोग छेत्र में जाएंगे और जगनादा को हम लोग शची स्रद्धान जली देंगे उनको जितने वोटों से वो जीते रहे उससे जादा वोटों से जिता कर अब तो अभी नॉमिनेशन और सब तैयारी आप देख रहे हैं कि हर स्तर पर शुरू है नॉमिनेशन होगा नॉमिनेशन के बाद कि जो प्रक्रियां हो सब पूरा हो पूरी करके फिर कैम्पेन में हैं सब लोग यह मैं नहीं बता पाओगी इसके लिए जो अधिकरित लोग हैं उन लोगों से आप पूछें देखी लौ एन ओडर की स्तिती पर मुख्यमंत्री जी बहुत गंबीर है उन्होंने कई बैठा किधर लगातार की हैं और थाना प्रभारियों के सस्पेंशन तक की बात की हैं कि अगर जमीन विवाद में किसी की हत्या होती है इस तरह की बाते आती हैं सरकार अपने तरफ से सकत कारवाई कर रहा है और निरने भी ले रहा हैं आने वाले दिनों में आप लोगों को नियंतरने जो घटना हुई है बहुत दुर्भागे पूर घी में उसके लिए पूरी सरकार बहुत गंबीर है आने वाले बीयुक्य में पिनाया गया है भाजपा के यiosa का प्लब निं जो है medical preparation का एक मात्र संस्थान, जहां है complete digital classrooms, video lectures, student tracking system, library facility and 100% result oriented ranker's badge. www.followup.in